सो फाइनली गाइस आप लोग इधर देख सकते हो फ्रैंकलिन अपने घर को चेंज करके इधर एक मॉडर्न लग्जरी हाउस बना लिया है। और देखो भाई इधर फ्रैंकलिन कितना ज्यादा खुश होके इधर डांस भी कर रहा है। साथ ही में भाई देखो पुलिस एनपीसी और भाई एनपीसी नॉर्मल वाले भी इधर डांस कर रहे हैं। और देखो यार ये वाला जो घर है वो कितना ज्यादा मस्त लग रहा है। लेकिन आखिर कैसे फ्रैंकलिन ने अपने घर को चेंज किया और उसकी जगह पे कैसे ये वाला हाउस को लाया है, ये अगर आप लोगों को जानना है सो पूरा वीडियो को एंड तक देखना पड़ेगा। अरे यार ये मैं ऑफिस का काम करते करते पूरा थक चुका हूँ। अबे यार ये मेरे बाइक के साथ किसने ऐसा किया? भाई मैंने तो बाइक को ऐसे ही रख के गया था, देखो भाई किसी ने इसको गिरा दिया। भाई ये सब चीजें अच्छा नहीं लगता भाई, ऑफिस में मेरा काफी सारे दुश्मन है और भाई वो लोग मुझे चिढ़ाते हैं कि मेरा घर जो है वो काफी ज्यादा छोटा है। और भाई सबसे पहले तो मैं बाइक को इधर उठा लेता हूँ, नहीं तो भाई देखो यार बाइक अपना गिरा हुआ पर है। और देखो भाई मेरा जो सैलरी है वो तो ठीक ठाक है, लेकिन मैं ना अभी तक एक भी जो बाइक या फिर मेरा जो घर है उसको भी रिनोवेट नहीं किया है। तो मैं सोच रहा हूँ क्यों ना भाई आज मैं एक काम करता हूँ, मैंने भाई काफ़ी सारा बैंक बैलेंस तो बना लिया, लेकिन भाई मेरे पास तो एक भी अच्छा खासा घर का मॉडल नहीं मिला इस शहर में जो कि मैं खरीद सकूं, क्योंकि भाई सारे जो घर है वो देखने में लगभग सेम ही लगता है। अगर मुझे कोई एक ऐसा घर मिल जाए जो कि एकदम यूनिक हो और भाई देखने में काफी ज्यादा मस्त हो, तो मैं सोच रहा हूँ कि मैं एक घर को खरीद लूं। वैसे भी यार देखो भाई ये जो बाइक है इसको भी मुझे चेंज करना है। भाई कब तक मैं ये स्प्लेंडर खटारा स्प्लेंडर को चलाऊंगा। तो चलो भाई फिलहाल तो मैं घर पे आ चुका हूँ। पहले मैं घर जाके भाई फ्रेश हो जाता हूँ और थोड़ा खाना भी खा लेता हूँ, क्योंकि भाई काफी ज्यादा भूख लग रहा है और काफी दिनों से मैं ऑफिस में ओवर टाइम भी कर रहा हूँ। भाई पता नहीं क्यों ओवर टाइम मुझसे कराता है। तो चलो भाई ऊपर जाके मैं फटाफट फ्रेश होके खाना खा के आ जाता हूँ। ऑलराइट गाइस फाइनली मैंने खाना भी खा लिया और फ्रेश भी हो चुका हूँ। और अभी मैं आप लोगों को मेरा जो घर है उसको दिखाता हूँ। और देखो भाई ये जो घर है ये बस एक फ्लोर का ही है। और देखो भाई इसका जो कलर है ये भी इतना ज्यादा कुछ खास नहीं है, तो भाई मुझे ना इसका कलर जो है वो भी चेंज कराना है, तो इससे अच्छा रहेगा मैं एक न्यू घर ही खरीद लूँ। चलो यार मैं फिलहाल तो अभी जो है बाइक लेके भाई थोड़ा सा घूम के आता हूँ। एक काम करता हूँ मैं कार शोरूम के साइड जाके देखता हूँ कि भाई कार शोरूम पे कोई न्यू बाइक या फिर कोई कार आया है क्या जो कि मैं खरीद पाऊँ। वैसे भाई मुझे तो अभी घर का नीड है, फिर भी यार ये बाइक चलाते चलाते मुझे अच्छा नहीं लग रहा, तो मैं सोच रहा हूँ कि कोई एक न्यू बाइक ले लूँ ताकि भाई मैं उसको अपग्रेड कर पाऊँ। वैसे सोच ही रहा हूँ, चलो भाई देखा जाएगा क्या होता है। सो मैं अभी एक काम करता हूँ, कार शोरूम इधर से पास ही में है, उधर चला जाता हूँ। तो देखो भाई लगभग मैं कार शोरूम के पास आ चुका हूँ। तो चलो भाई इधर से मैं आगे जाता हूँ और भाई इधर मुझे नहीं लगता कोई कार के सिवा बाइक होगा भी, और हमारे शहर में एक भी बाइक शोरूम नहीं है, तो मुझे जो है बाइक को इंपोर्ट ही कराना पड़ेगा। चलो भाई मैं देखता हूँ अभी थोड़ा सा आगे चल के। देखो भाई मैंने जैसे कहा था कि इधर भाई एक भी बाइक नहीं है और अंदर भाई दो तीन कार रखे हुए हैं। चलो भाई, अबे यार ये क्या हुआ भाई, हमारे कार शोरूम के पास इतना बड़ा सा घर किसका है भाई? भाई ये तो पूछना ही पड़ेगा मुझे। चलो यार इसके ओनर से जाके बात करता हूँ। अरे सर ये घर क्या आपका है? हाँ मेरा ही है। अरे आपका घर तो काफी मस्त है, ये घर तो मैंने कभी भी अपने शहर में नहीं देखा, आपका घर एकदम यूनिक है। अरे यार बोल मत भाई, मैं इस घर से तंग आ चुका हूँ, मैं तो सोच रहा हूँ इस घर को मैं बेच। अरे क्यों, आप क्यों बेचना चाहते हो इस घर को? अरे वो ना मैं एक लॉटरी लगाया था और इसमें काफी ज्यादा पैसा जो है मैंने लगा दिया और सारा पैसा मेरा चला गया उसी लॉटरी में। अच्छा तो आपको मतलब कि उसका पैसा रिकवर करना है? अरे हाँ यार मुझे उसका पैसा रिकवर करना है। वैसे आप कितना ज्यादा पैसा लॉस हुआ है आपका? मेरा पूरा एक करोड़ रुपीस लॉस हो चुका है। अरे क्या बोल रहे हो, इतना ज्यादा पैसा लगा दिया इन सब लॉटरी में। अरे हाँ यार बोल मत, अभी तू मेरे लिए एक काम कर सकता है, मैं ना इस घर को सेल करने वाला हूँ, तुझे कोई मिले तो मुझे बताना, तो मैं उसके पास सेल कर दूंगा। अच्छा मैं भी तो खरीदना चाहता हूँ, लेकिन मेरे पास इतना तो पैसा नहीं होगा, सेवेंटी लैक्स हो सकता है, आप दोगे क्या मुझे इससे? अरे नहीं चल बे, मैं इतना कम पैसे में नहीं दे सकता, तू एक कर होगा तेरे पास तो तू खरीद लेना, नहीं तो जा इधर से। अच्छा चलो मैं कुछ देर बाद फिर से आता हूँ। अरे यार भाई घर तो काफी ज्यादा यूनिक था और हमारे शहर में ऐसा घर किसी के पास भी नहीं है। मैं तो सोच रहा हूँ इस घर को ही मैं खरीद लूँ, लेकिन भाई मेरे को अभी और भी थर्टी लाख रुपीज चाहिए होगा। अबे यार फोन पे एक नोटिफिकेशन आया, चलो भाई मैं पहले तो बाइक से उतर जाता हूँ और भाई पहले ये हेलमेट को उतरता हूँ भाई। अबे यार बाइक फिर से गिर गया, चलो मैं बाइक को पहले तो उठा लेता हूँ। चलो भाई बाइक तो उठ चुका है और अभी सबसे पहले भाई ये वाला जो हेलमेट है इसको गिराता हूँ मैं। भाई हेलमेट पहन के भाई ये देखो भाई कितना ज्यादा धूप हो रहा है और कितना ज्यादा गर्मी हो रहा है। चलो भाई मैं हेलमेट निकाल लिया और भाई जो नोटिफिकेशन आया था चलो भाई देखता हूँ। अरे इधर लिखा हुआ है कि ब्रेकिंग न्यूज, इस मिशन को कंप्लीट करने के बाद आपको मिलेगा थर्टी लाख रुपीज। अबे यार इधर तो कोई एक मिशन है जो कि कंप्लीट करने पे हम लोग को थर्टी लाख रुपीस मिलने वाला है। चलो चलो भाई मैं इस मिशन को जल्दी से कंप्लीट कर लेता हूँ और जो मेरा बाकी पैसा है वो भी मुझे मिल जाएगा और मेरे पास एक करोड़ रुपीस हो जाएगा। भाई मैं तो काफी ज्यादा एक्साइटेड हो रहा हूँ। चलो भाई अभी मैं बाइक लेके फटाफट उस मिशन को कंप्लीट करने के लिए चला जाता हूँ। सो बहुत देर ढूंढने के बाद मैं फाइनली मिशन पे आ चुका हूँ और अभी मुझे ये वाला रैम कंप्लीट करना पड़ेगा। सो चलो भाई इधर से मैं आगे बढ़ता हूँ अभी। और भाई इधर तो एक मूविंग कंटेनर है, अच्छा इसके ऊपर से मुझे जाना पड़ेगा शायद। तो चलो भाई इसके ऊपर से मैं आगे बढ़ता हूँ। हाँ भाई एकदम सही है। और अभी इधर से और एक मूविंग कंटेनर आ रहा है। अबे यार इसके साइड से निकालूं क्या मैं? चलो भाई निकाल जाता हूँ। अबे अबे चलो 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 भाई इसके साइड से तो मैं आ चुका हूँ और अभी इधर से जंप लगाना है क्या? हाँ भाई मैं तो इधर भी आ चुका हूँ।
और अभी आगे भाई मुझे सावधानी से चलाना पड़ेगा। देखो भाई एक भी चेक पॉइंट मुझे दिख नहीं रहा भाई, अगर कि मैं गिर जाऊँ ना तो भाई मैं खत्म हूँ, ठीक है। तो भाई मुझे एक बार भी गिरे बिना जो है इस मिशन को कंप्लीट करना पड़ेगा। इधर से किधर जाना है? अच्छा इसके ऊपर आना था। अबे यार बाल बाल बच गया भाई, मुझे लगा मैं गिरने वाला हूँ बस। और इधर से भाई देखो कितना पतला सा रोड है भाई, जगह भी नहीं हो रहा, लेकिन जाना तो पड़ेगा ना। और अभी इधर से किधर जाना है? हाँ ये कंटेनर को आने देता हूँ मैं सबसे पहले। देखो भाई ये आ रहा है, हाँ अभी सही वक्त है, अभी जंप लगाना है एकदम सही भाई। सो जंप मैंने लगा लिया है और इधर और एक कंटेनर है। सो चलो भाई इसके ऊपर से भी मैं आ चुका हूँ। और अभी किधर जाना है? हाँ आगे की तरफ ही जाना है। अरे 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 भाई गिरना मत यार। चलो भाई इधर से अभी राइट जाना है। और भाई इधर तो रोड ब्लॉक है भाई, अभी इसके ऊपर से मैं कैसे जाऊंगा? अच्छा साइड से निकल सकता हूँ शायद। चलो भाई मैं एक बार देखता हूँ। हाँ भाई साइड से हो सकता है। अरे अरे अटक गया। चलो भाई हाँ भाई एकदम परफेक्ट भाई। देखो यार ये वाला जगह भी मैंने पार कर लिया है। और भाई इधर तो एक पेड़ टूटा हुआ लग रहा है। चलो भाई आगे देखता हूँ रोड है क्या? हाँ भाई इधर से रोड भी है। और भाई इधर से किधर जाना है? भाई एकदम सीधा जाना है क्या? वैसे चलो मैं देखता हूँ। नहीं भाई सीधा जाऊंगा तो देखो भाई इधर कोई रोड ही नहीं दिख रहा, मतलब कि मुझे लेफ्ट साइड में ही जाना है। और इधर देखो भाई कितने सारे प्रोपेलर्स है और ये सब घूम रहे हैं। चलो भाई अभी तो एक काम करता हूँ, ऐसे करके मैं धीरे धीरे इन जगह को पार कर लेता हूँ। हाँ भाई ये जगह भी पार हो चुका। बे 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 रुक जा रुक जा। चलो भाई ये भी कंप्लीट कर लिया मैंने। और उसके बाद किधर जाना है मुझे? हाँ इस साइड से होके हुए है। और देखो भाई इधर से मुझे ये वाला रैंप के ऊपर जाना है। अबे अबे रुक जा रुक जा रुक जा। हाँ भाई एकदम सही है। और भाई इधर से ये वाला जगह पे, हाँ तो मैं इधर भी आ चुका हूँ। और अभी शायद से लेफ्ट मुड़ना है मुझे अपने बाइक को। हाँ भाई लेफ्ट भी आ चुका हूँ। और भाई देखो सामने और एक मूविंग कंटेनर है, एक नहीं बल्कि दो तीन है। अबे यार अभी इधर से देखो कितना पतला सा जगह है भाई। चलो भाई इस मूविंग कंटेनर को पहले जाने देता हूँ मैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं, नहीं तो भाई ये मुझे गिरा भी सकता है, पता नहीं क्या ही होगा। चलो भाई अभी मैं इधर से एक काम करता हूँ, हाँ इधर मैं जंप कर लेता हूँ और ये वाला कंटेनर को जाने देते हैं सबसे पहले। हाँ भाई ये भी चला गया और अभी इधर से आगे बढ़ता हूँ मैं। अबे यार ये कैसा रोड है भाई, देखो भाई कितना पतला सा रोड है। नहीं पतला तो नहीं है, मतलब भाई एकदम तेरा हुआ रोड है। और इधर से और एक कंटेनर आ रहा है। अबे यार कंटेनर, चलो यार इसको जाने देता हूँ। तब तक गाइस आप लोग जो भी चैनल पर नया आ रहे हो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक बार लाइक कर देना। सो चलो गाइस इधर से अभी आगे बढ़ता हूँ मैं। हाँ भाई आगे भी आ चुका हूँ और ये प्रोपेलर से भी पार कर लिया मैंने। और अभी किधर जाना है? हाँ लेफ्ट में जाना है शायद। हाँ हाँ यार तो लेफ्ट में चलता हूँ। चलो चलो भाई मज़ा तो आ रहा है कंप्लीट करने में। वैसे भाई एक ही दिक्कत है कि चेक पॉइंट नहीं है। तो चलो गाइस इधर से भाई आगे बढ़ता हूँ मैं। हाँ भाई एकदम आगे आ चुका हूँ और बस थोड़ा सा ही बचा है। चलो चलो भाई मिल जाएगा, मुझे लग रहा है हो जाएगा। चलो भाई इधर से अभी आगे बढ़ता हूँ मैं। हाँ यार सो भाई रुक जा रुक जा रुक जा यार, ऐसे मत कर। अभी इधर से किधर जाना है? लेफ्ट मुड़ना है। चलो यार लेफ्ट जाते हैं। और भाई ये रैम काफ़ी ज़्यादा भरा है, जो भी कहो यार रैम तो काफ़ी ज़्यादा भरा है, लेकिन भाई करने में बहुत मुश्किल नहीं है, बिल्कुल आसान ही है, इतना ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है। अबे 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 भाई यार ये बोलते बोलते अभी मैं गिर ही जाता।
चलो भाई फाइनली शायद से मेरा रैम्प जो है वो कंप्लीट होने वाला है। हाँ भाई इधर एंड लिख के आ चुका है, मतलब इधर से मुझे नीचे जाना है। हाँ भाई फाइनली गाइस हमारा जो रैंप है वो कंप्लीट होने वाला है, मतलब मिशन हमारा कंप्लीट हो जाएगा और भाई हम लोग को थर्टी लाख रुपीज भी मिल जाएगा। चलो भाई फटाफट मैं अभी इसको कलेक्ट कर लेता हूँ और देखो भाई नीचे आ चुका हूँ और इधर से एक बहुत ही अच्छा सा जंप और फाइनली मिशन कंप्लीट हो चुका है। और देखो भाई इधर लिख के आ चुका है थर्टी लाख रुपीज रिसीव्ड। सो चलो गाइज अभी तो मुझे एक काम करना पड़ेगा, अपना जो घर है उसको पहले भाई हटाना पड़ेगा, क्योंकि भाई मेरा जो घर है उसकी जगह पे मैं इसको लगाऊंगा, तो इसके लिए भाई मेरा घर सबसे पहले हटना चाहिए। सो चलो भाई सबसे पहले मैं अपना एक काम करता हूँ, रुको मैं पहले तो इधर से बाइक से उतर जाता हूँ और भाई ये घर जो है मेरा इसको हटाने के लिए मुझे एक रोड रोलर की ज़रूरत होगा, तो जो कि भाई मुझे शायद से आरजीएस टूल बता सकता है इसका लोकेशन। तो मैं इधर लिख लेता हूँ रोड रोलर और देखते हैं कि गाइज इसके बाद मुझे रोड रोलर का जो लोकेशन है वो मिलता है क्या। सो मैंने इधर रोड रोलर लिख लिया और देखो गाइज जैसे ही मैंने राइट पे क्लिक किया सो फाइनली यार रोड रोलर का लोकेशन मुझे मिल चुका है। और भाई ये तो फिर से एक रैम के ऊपर है, अबे यार फिर से रैम कंप्लीट करना पड़ेगा। चलो, चलो भाई फटाफट मैं अभी जो है इस रोड रोलर को कलेक्ट करने के लिए वो रैम पे चला जाता हूँ। सो फाइनली यार मैं देखो भाई उसी रैम के पास आ चुका हूँ और अभी मुझे ये रैम को कंप्लीट करता हुआ भाई वो बिल्डिंग के ऊपर जाना पड़ेगा जिधर मुझे मिलने वाला है वो रोड रोलर। तो चलो गाइज मैं इधर से जंप लगा लिया और भाई इधर से एकदम सीधा चलाना है मुझे। सो चलो गाइज इधर एकदम फुल स्पीड में भगाता हूँ मैं, क्योंकि भाई रोड एकदम सीधा है। नहीं नहीं भाई अभी तो मुझे राइट मुड़ना पड़ेगा। सो चलो भाई मैं बाइक को थोड़ा स्लो कर लेता हूँ और अभी मैं राइट पे मुड़ जाता हूँ और भाई सबसे पहले इस बिल्डिंग के ऊपर जाना है। सो चलो भाई इस बिल्डिंग के ऊपर तो मैं आ चुका हूँ और भाई इधर रैंप देखो भाई, ये वाला जो रैंप है मतलब कंटेनर लगा हुआ है, इसके सामने से तो कोई रोड नहीं है, लेकिन मुझे आगे तो जाना ही पड़ेगा। लेकिन जाओ कैसे मैं, तो देखो भाई इधर से भाई हाँ इधर से एक कंटेनर दिख रहा है नीचे मुझे। चलो भाई इधर से शायद से कंटेनर होगा। हाँ भाई कंटेनर देखो भाई मुझे मिल चुका है और अभी मैं आगे बढ़ता हूँ भाई इसको लेके जल्दी से। चलो गाइस इधर मैं आ चुका हूँ और भाई अभी मुझे क्या करना है, हाँ अभी आगे बढ़ना है फिर से। और इधर से भाई अबे अबे भाई प्लीज यार मत गिर। और इधर से एकदम सीधा चले जाना है मुझे। तो एकदम देखो सामने जो बिल्डिंग दिख रहा है आप लोगों को, उधर ही मुझे जो रोड रोलर है वो मिलने वाला है। सो चलो गाइस अभी इधर से मैं एकदम सीधा चलाता हुआ चला जाता हूँ उस बिल्डिंग के एकदम टॉप पे। तो देखो भाई अभी इधर से मुझे कैसे जाना पड़ेगा, हाँ लेफ्ट साइड से जो कंटेनर है इनके साइड से जाना है। सो चलो भाई इधर से ही चलता हूँ मैं। और भाई हाँ अभी इधर से आगे बढ़ना है। चलो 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 भाई, और भाई कितना ऊपर है। चलो भाई इधर से कंटेनर, ये वाला शायद से लास्ट कंटेनर है। हाँ गाइस तो अभी इधर से मुझे जंप कराना है। सो चलो भाई इधर से जंप कराते हैं और फाइनली गाइस मैं इसके ऊपर तो आ चुका हूँ। चलो भाई मैं अभी बाइक से उतर जाता हूँ और देखो भाई बाइक से उतर के जैसे मैंने राइट पे मुड़ा, फाइनली गाइस मुझे इधर रोड रोलर जो है ये मिल चुका है। तो मैंने रोड रोलर को तो कलेक्ट कर लिया है और अभी मुझे भाई रोप भी चाहिए, क्योंकि भाई वो घर को मुझे भाई बांधना भी पड़ेगा, जिसकी मदद से मैं रोड रोलर की मदद से खींच के भाई उस घर को हटा सकता हूँ अपने जगह से।
और न्यू घर को भाई उधर ले सकता हूँ। सो चलो गाइस अभी मैं इधर लिख लेता हूँ रोप और देखता हूँ कि रोप का जो लोकेशन है वो मुझे किधर मिलता है। तो मैंने इधर रोप लिख लिया है, अभी ओके किया और जैसे राइट पे क्लिक किया तो देखो भाई रोप का लोकेशन भी आ चुका है। अरे यार ये तो अपना जो एयरपोर्ट का एरिया है उधर है और इधर मिट्टी के ऊपर ही पड़ा हुआ है। सो चलो गाइज मैं फटाफट जाके इसको भी कलेक्ट कर लेता हूँ। सो फाइनली मैं बाइक पे तो बैठ चुका हूँ और अभी भाई इधर से जंप कराते हैं। अरे भाई प्लीज यार मत गिरियो, फ्रैंकलिन मर ही जाएगा, पता नहीं क्या होगा भाई, गिरियो मत फ्रैंकलिन प्लीज। अरे चलो यार फाइनली भाई बहुत ही बढ़िया सा जंप लगा लिया मैंने। और देखो भाई एयरपोर्ट इधर से पास ही में है, ज्यादा दूर भी नहीं है, तो उधर जाके मुझे जो है इसको कलेक्ट करना पड़ेगा। सो चलो भाई फटाफट जाके मैं इसको कलेक्ट कर लेता हूँ। सो फाइनली यार मैं इधर बाइक लेके एयरपोर्ट के एरिया पे आ चुका हूँ और भाई इधर चलो भाई मैं अभी जल्दी से जाके इसको कलेक्ट करता हूँ। अरे भाई लेकिन एक सेकेंड, ये सब क्या है भाई? ये तो ज़ॉम्बीज है। अबे यार शिट, ज़ॉम्बीज किधर से आया? और वो भी एकदम भाई जो रोप है इसके ऊपर ही खड़ा हुआ है। अरे यार अभी यार मैं क्या करूंगा? तो सबसे पहले मैं एक काम करता हूँ भाई, इधर से ना मैं इन्फिनिटी हेल्थ का एक्टिव करके रखता हूँ, क्योंकि भाई वो लोग मुझे कभी भी मर सकते हैं। और अभी एक काम करता हूँ, मैं अपना जो भाई फेवरेट बाइक है मतलब गोस्ट राइडर बाइक, इसको लेता हूँ, जो कि भाई ये ज़ॉम्बियों का कचम्बर बना देगा। भाई ये ज़ॉम्बी मेरा कुछ भी नहीं बिगड़ पाएगा। तो और भाई देखो भाई अभी मैं तो भाई एकदम खुलेआम जा सकता हूँ इनके पास। अबे आजा, अभी आजा, अभी आजा भाई, जिसको भी मन ना है भाई, जिसको प्रसाद चाहिए सभी लोग इधर ही आजा। और देखो भाई अभी सारे जो ज़ॉम्बीज है वो एक एक करके मरता जा रहा है। अरे भाई मैं ऐसे ऊपर कैसे आ गया भाई? रुको रुको भाई यार मुझे गिर कैसे जाता हूँ मैं, पता नहीं यार कैसे गिर जाता हूँ। और भाई डैमेज भी हो रहा है भाई, वैसे मेरा इन्फिनिट हेल्थ तो एक्टिव था लेकिन भाई फिर भी डैमेज हो रहा है। और भाई ज़ॉम्बीज और कितने बचे हैं भाई? ज्यादा नहीं बचे इनको भाई, अगर मैं बाइक के पास ले जाऊँ तो सारे मर जाएंगे। और देखता हूँ कि गाइस अभी थोड़ा सा बचा है बस। और भाई फाइनली सारे जो ज़ॉम्बीज है वो मर चुके हैं। नहीं भाई एक दो बचा है भाई, इनको तो मैं ऐसे आरपीजी से उड़ा दूंगा। तो चलो भाई इनको आने देते आने देते, आजा बेटा आजा, ये ले प्रसाद। तो इनको भी मारता हूं मैं। अरे यार मर क्यों नहीं रहा? चलो ये तो मर चुका है और इसको थोड़ा आने देते हैं, ये ले बेटा, तो ये भी मर चुका है। और चलो भाई अभी थोड़ा सा मैं आगे बढ़ता हूँ तो मुझे जो रोप है वो मिल जाएगा शायद से। और देखो गाइस फाइनली मुझे जो रोप है वो भी मिल चुका है। तो मैंने तो दोनों चीज को कलेक्ट कर लिया है और अभी बस जो है मुझे अपना घर को अपने जगह से हटा लेना है और इसके जगह पे मुझे जो भाई मेरा मॉडर्न लग्जरी हाउस है उसको लाना पड़ेगा। सो चलो गाइस अभी यही करता हूँ मैं। तो अभी मैं फटाफट भाई जो अपना रोड रोलर है और भाई रोप के सहारे अपना जो घर है इसको मैं हटा लेता हूँ इधर से। सो फाइनली गाइस आप लोग इधर देख सकते हो मैंने रोड रोलर के साथ ये जो रस्सी है इसको अपने घर पे लगा लिया है। और देखो अभी मैं रोड रोलर को चलाता हूँ और फाइनली गाइस देख सकते हो आप लोग मेरा जो भाई घर है वो रोड रोलर के साथ साथ आगे आता जा रहा है। और देखो भाई रोड रोलर का एक चक्का तो भाई हवा में ही आ चुका है। और देखो भाई इसको खींचता हुआ मैं कैसे ले जा रहा हूँ भाई, देखने में तो काफी मस्त लग रहा है। और देखो यार फाइनली अपना जो घर है अपने जगह से हट चुका है। तो फाइनली देखो भाई मैंने मॉडर्न हाउस को भी अपने जो रोड रोलर है इसके साथ अटैच कर लिया है। और अभी देखो भाई अपना जो ये मॉडर्न हाउस है इसको भी मैं खींच रहा हूँ।
और भाई ये देखो भाई अपना जो घर है वो अभी मेरे घर के जगह पे जाने वाला है और मेरा जो घर है वो इस सिटी में सबसे ज्यादा लग्जरियस और सबसे बढ़िया और सबसे मस्त लगने वाला है। सो चलो भाई मैं फटाफट इसको अपने घर के जगह पे लेके शिफ्ट कर देता हूँ। सो देखो यार ये जो घर है फाइनली अपने घर के जगह पे आ चुका है और बस थोड़ा सा ले जाना है और बस इतना सा। तो देखो यार फाइनली ये अपने जगह पे आ चुका है और अभी मुझे थोड़ा सा इसको एडजस्ट करना पड़ेगा। सो चलो मैं इसको जल्दी से एडजस्ट कर लेता हूँ। सो फाइनली गाइस देखो भाई मैंने घर को इधर एडजस्ट कर लिया है और देखो भाई फ्रैंकलिन तो इधर खुशी से नाच रहा है, साथ ही में देखो भाई पुलिस एनपीसी भी इधर डांस कर रहे हैं और दो एनपीसी फ्रेंड भी है फ्रैंकलिन का जो इधर आके नाच रहा है। फ्रैंकलिन न्यू घर ले लिया इसी खुशी में। तो देखो भाई घर कितना ज्यादा मस्त लग रहा है, पूरा भाई एकदम लग्जरियस सा लग रहा है। और देखो इधर मैंने फॉर्च्यूनर को भी खड़ा कर दिया है। चलो भाई मैं साइड से भी आप लोगों को दिखाता हूँ। तो देखो भाई ऊपर इधर बहुत सारे टैंकी है, मतलब कि इधर हम लोग भाई फिशिंग का भाई जो टैंक है वो भी बना सकते हैं। और पीछे से देखो भाई इस घर में कितना ज्यादा रूम्स है। और चलो गाइस अभी सामने से दिखाता हूँ। देखो भाई सामने से तो भाई ये घर भाई क्या ही बोलूं भाई पूरा ओपी लग रहा है। सो चलो गाइस अभी मैं आप लोगों को इस हाउस का हाउस स्टोर भी थोड़ा करा देता हूँ कि इसके अंदर जो है भाई आप लोगों को क्या क्या देखने को मिल जाएगा। सो चलो गाइस अभी मैं आप लोगों को इस हाउस का हाउस स्टोर भी करा देता हूँ। तो देखो भाई सबसे पहले तो हम लोगों को ये वाला रूम देखने को मिल जाता है। तो इसके अंदर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो देखो भाई इतना इसका अंदर जो है भाई कितना ज्यादा बड़ा स्पेस है। और इधर भाई विंडोज पे कर्टन भी लगा हुआ है, मतलब पर्दा जो होता है वो भी लगा हुआ है, सारे विंडोज में सेम है। और देखो भाई कितना ज्यादा मस्त लग रहा है देखने में और बाहर का व्यू भी काफी प्यारा आ रहा है। और भाई इधर ना एक भाई एक नहीं भाई बहुत सारे छोटे छोटे टाइप का रूम्स है, पता नहीं ये रूम्स क्यों है। और ये देखो भाई ये रूम पे हम लोग रह भी सकते हैं या फिर किचन भाई या फिर स्टोर रूम ये भी बना सकते हैं। और देखो भाई इधर ये वाले छोटे जो जगह है वो पता नहीं क्यों है। तो अभी एक काम करता हूँ फर्स्ट फ्लोर दिखाता हूँ आप लोगों को। तो देखो भाई ये तो सबसे पहला हम लोगों का फर्स्ट फ्लोर का जो फर्स्ट रूम है ये है भाई, जो कि काफी ज्यादा बड़ा है। और भाई ये लिविंग रूम भी हो सकता है, काफी मस्त लग रहा है ये देखने में। सो चलो गाइस अभी इधर से भाई दिखाता हूं मैं, इधर भी काफी सारे छोटे छोटे जो रूम्स है वो भी है, तो वो भी मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। तो देखो इधर भी बेलकोनी है, तो जो बेलकोनी ना भाई इस रूम का सबसे ज्यादा मस्त चीज है भाई, बेलकोनी से जो व्यू आएगा ना भाई क्या ही बोलूं। चलो भाई मैं आप लोगों को जो बेलकोनी है वो दिखाता हूँ अभी। और उससे पहले देखो भाई ऊपर देखो भाई छात में कितने सारे भाई टैंकी की टाइप बना के रखा है, मतलब कि आप लोग फिशिंग का जो भाई वो है ना वो कर सकते हो। और देखो भाई बेलकोनी कितना ज्यादा मस्त है और इधर से पूरा सिटी का जो व्यू है वो आप लोग ले सकोगे। और गाइज आप लोगों को कैसा लगा ये वाला हाउस मुझे जरूर कमेंट करके बताना। सो चलो गाइज आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and जय हिंद दोस्तों।